पुलवामा हमले के जिम्मेदार Jaish-e-Mohammad के सरगना मसूद अजहर को बचाने के लिए चीन ने भले ही संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में दीवार खड़ी कर दी हो, लेकिन चीन की दीवार के पीछे मसूद अजहर अब ज्यादा दिन छिपकर रह नहीं पाएगा, क्योंकि पहले फ्रांस ने अपने यहां मसूद अजहर को बैन किया और अब European Union में मसूद अजहर पर बैन का प्रस्ताव लाया गया है। आज तक को मिली जानकारी के अनुसार जर्मनी ने European Union में मसूद अजहर को बैन करने के लिए एक प्रस्ताव दिया है। सूत्रों के अनुसार यूनियन के सभी 28 देश इस मुद्दे पर जर्मनी का समर्थन कर सकते हैं। अगर ऐसा हुआ तो European Union के सभी देशों में मसूद अजहर की संपत्ति जब्त कर ली जाएगी। इसके अलावा यूरोपीय यूनियन के सभी देशों में मसूद की यात्राओं पर फंडिंग पर प्रतिबंध लगाया जा सकता है। European Union में मसूद पर बैन का यह प्रस्ताव तब आया है जब यूएनएससी में मसूद अजहर को बैन करने के प्रस्ताव पर चीन ने चौथी बार वीटो लगा दिया।